विक्रम और बेताल हरिश्चंद्रगढ़ की यात्रा पे हैं। वे अब तीसरे पड़ाव पर पहुँच गए हैं। और आप जानते हैं कि हर पड़ाव पर क्या होता है। बिल्कुल सही, बेताल विक्रम से एक नई पहेली पूछता है। इस बार बेताल ने विक्रम से पैसों से जुड़ी एक पहेली पूछने का फैसला किया। आइए देखें कि तीसरी पहेली क्या है। तीसरी पहेली, सेकेंड हैंड स्कूटर या पुराना स्कूटर। बिल नाम का एक व्यक्ति है जो एक दुकानदार है। उसके पास एक मोटर स्कूटर है और वह इसे बेचना चाहता है। वह टॉम से मिलता है जो उस स्कूटर को खरीदना चाहता है। बिल ने अपना मोटर स्कूटर टॉम को सौ रुपये में बेच दिया। टॉम ने स्कूटर का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। कुछ दिनों तक चलाने के बाद उसने पाया कि स्कूटर ठीक से काम नहीं कर रहा है और उसने इसे वापस बिल को बेचने का फैसला किया। टॉम ने इसे वापस बिल को अस्सी रुपए में बेच दिया। अगले दिन बिल ने स्कूटर को हरमन को नब्बे रुपए में बेच दिया। अब प्रश्न यह है कि बिल को कुल कितना लाभ हुआ। विक्रम ने सोचा और बेताल को बताया कि बिल ने अपना स्कूटर सौ रुपए में बेचा और फिर से अस्सी रुपए में खरीद लिया। इस बिक्री से उसे बीस रुपए का लाभ हुआ। अब उसने फिर से स्कूटर को नब्बे रुपए में बेच दिया। इस बार उसे दस रुपए का लाभ हुआ, तो उसे कुल तीस रुपए का लाभ हुआ। विक्रम को लगा कि इस बार उसका उत्तर सही है, पर बेताल ने उसे बताया कि उसका उत्तर गलत है। बेताल की बात सुनकर विक्रम को हैरानी हुई और उसने पूछा कि उसने ऐसा क्यों कहा। बेताल ने कहा, चूँकि उन्हें स्कूटर की सही कीमत नहीं पता थी, इसलिए यह बता पाना कि बिल को स्कूटर बेचकर लाभ हुआ है या नहीं मुश्किल है। इसलिए स्कूटर की सही कीमत जाने बिना इस पहेली का उत्तर नहीं दिया जा सकता। विक्रम समझ गया कि बेताल यह पहेली पूछकर उसे उलझाने की कोशिश कर रहा है।
जब बेताल उड़ने ही वाला था तो विक्रम ने उसे रोका और कहा कि चूंकि उसने उससे एक ऐसा सवाल पूछा था जिसका सही जवाब है ही नहीं, इसलिए बेताल उड़ नहीं सका। बेताल मान गया और उसने कहा कि वह अगले पड़ाव पर एक और पहेली पूछेगा, लेकिन इस बार यदि विक्रम ने गलत उत्तर दिया तो वह नहीं रुकेगा और उड़ जाएगा।